Good morning friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं अर्चना सिंह success मंच चैनल पे आपका 26 मई 2020 को मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर के साथ हाजिर हूँ। तो आज हम लोग करेंगे 26 मई 2020 को क्या क्या मुख्य खबरें हैं हमारी भारत में, अंतर्राष्ट्रीय खबरें, स्पोर्ट्स खबरें, अर्थशास्त्र से रिलेटेड खबरें, जो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आज हम कवर करेंगे। इसके साथ ही मेंस के कोर्स जो मेरे चैनल पे चल रहे हैं उसको देखना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि जीएस पेपर 1 और पेपर 4 में जल्द ही कंप्लीट करवाने वाली हूँ। एक साथ ही 4-5 वीडियो अपलोड कर दूंगी ताकि आप लोगों को जैसे ही एग्ज़ाम शुरू होगा, ये कोविड-19 का जो प्रकोप चल रहा है उसके बाद, तो आप लोगों को बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। तो ऑनलाइन पढ़ाई करते रहिए, सेफ रहिए घर में। तो चलिए हम लोग आज शुरू करते हैं 26 मई 2020 के करंट अफेयर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने कल सवाल पूछा था भारत के 5 द्वीपीय देशों की सहायता के लिए कौन सा मिशन शुरू किया गया। तो क्वेश्चन था हमारा मिशन सागर, मिशन दोस्ती, मिशन मित्रता, मिशन समुद्र। तो मोहित चौहान है जिन्होंने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है मिशन सागर। और भी लोगों ने आंसर दिया है बट सबसे पहला आंसर जो आया है मोहित का आया है, तो इसलिए उनका नाम मैंने स्क्रीन पे शो किया है। तो आज चलिए देखते हैं आज का करंट अफेयर क्या है। भारत के लीजेंड हॉकी खिलाड़ी और कितनी बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता बलबीर सिंह सीनियर का लंबी बीमारी के बाद 25 मई 2020 को निधन हो गया। तो ये आप याद रखेंगे, इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं कि बलबीर सिंह सीनियर कौन थे, तो ये हॉकी खिलाड़ी थे, ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता थे और इनका निधन हुआ है 25 मई 2020 को। इन्होंने कितनी बार हॉकी खेला था, ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता था, तो इन्होंने 3 बार हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था, मतलब इनके साथ और टीम, पूरी टीम ने। तो बलबीर सिंह सीनियर भारत के इकलौते ऐसे खिलाड़ी थे जो 3 बार ओलंपिक गोल्ड मेडल विजेता के सदस्य रहे। वे लंदन, हेलसिंकी ईयर भी दे रखा है, तो आप बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है तो इसे याद रखेंगे। और मेलबर्न ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले भारतीय टीम का हिस्सा थे। बलबीर सिंह सीनियर को साल 1956 के मेलबर्न ओलंपिक में भारत का कप्तान बनाया गया था। और भारत सरकार ने साल 1957 में बलबीर सिंह को पद्मश्री से भी सम्मानित किया था और साल 1975 में विश्व कप विजेता टीम के मैनेजर भी थे। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सन थे, तो इनके बारे में हर एक चीज़ जो बारीकी से मैंने आपको यहाँ दी है वो लर्न करनी है, आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र के किस बैंक ने कोरोना वायरस मतलब कोविड-19 से प्रभावित अपने सभी लेनदारों को ऋण सहायता उपलब्ध कराने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है केनरा बैंक ने।
केनरा बैंक ने कोरोना वायरस से प्रभावित कर्जदारों को केनरा क्रेडिट सपोर्ट के जरिए क्विक लोन मुहैया कराएंगे ताकि उन्हें लिक्विडिटी सपोर्ट मिल सके। इससे वे अपनी जरूरी बकाया बिल या किराए का भुगतान कर सकेंगे। या बाकी खबरें पढ़ लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रखना कि जो सूक्ष्म लघु और मध्यम है उनके लिए लोन जारी किया गया है केनरा बैंक के द्वारा। किस राज्य सरकार ने राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के कारण प्रभावित राज्य के MSMEs क्षेत्र को सहारा देने के लिए रीस्टार्ट नाम का एक नया कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये शुरू किया है आंध्र प्रदेश की सरकार ने। सूक्ष्म और लघु उद्योगों के लिए रीस्टार्ट नामक कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो ये कार्यक्रम जो है 98,000 इकाइयों को लाभ होने की इसमें उम्मीद जताई जा रही है। तो 10 लाख से अधिक लोगों को रोजगार प्रदान करती है। MSMEs का मतलब है सूक्ष्म और लघु उद्योग। इसके पुनरुत्थान के लिए आंध्र प्रदेश सरकार 1100 करोड़ रुपए खर्च करेगी। मुख्यमंत्री ने 400 करोड़ रुपए की पहल की पहली जो किस्त है वो जारी करते हुए सूक्ष्म लघु उद्योग सेक्टर के फर्मों को कम ब्याज दर पर इनपुट पूंजी प्रदान करने के लिए 200 करोड़ रुपए का एक विशेष कोष बनाया जाएगा, इन्होंने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें भी दो क्वेश्चन बनते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने कितने सदस्य WHO के कार्यकारी बोर्ड के चेयरमैन का कार्यभार ग्रहण किया है? तो ये आप याद रखेंगे कि अभी क्वेश्चन आ जाएगा कि WHO के कार्यकारी बोर्ड का चेयरमैन का कार्यभार किसने ग्रहण किया है, तो ये किया है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन है, जो कि दिल्ली से सांसद हैं। तो इन्होंने 34 सदस्य, 34 सदस्यीय जो कार्यकारी बोर्ड के सदस्य हैं उनके जो चेयरमैन होने का कार्यभार ग्रहण किया है। वे जापान के डॉक्टर हिरोकी नाकातानी की जगह लेंगे। हर्षवर्धन को चेयरमैन का कार्यभार नियुक्त करने के लिए 194 देशों के सदस्यों वाली विश्व स्वास्थ्य सभा ने प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने विदेशों में फंसे कुछ श्रेणी के OCI card धारकों को भारत आने की मंजूरी दे दी है? तो ये मंजूरी जो है वो दी है केंद्र सरकार ने, केंद्र सरकार द्वारा मंजूरी दी गई है। OCI का मतलब होता है overseas citizen of India. Card धारकों को भारत आने की मंजूरी दी है। सरकार ने स्वदेश आने के इच्छुक कार्ड धारकों के लिए कुछ श्रेणियों के लिए वीजा और यात्रा प्रतिबंध में ढील देने की भी घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस देश ने वर्ष 2020 के लिए रक्षा बजट बढ़ाकर 13.5 लाख करोड़ कर दिया गया है? तो सब बहुत ज़्यादा बढ़ाया ये बजट, तो ये बढ़ाया चीन की सरकार ने।
इन्होंने रक्षा बजट बढ़ाकर 13.5 लाख करोड़ रुपए कर दिया, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में 177.6 अरब डॉलर से बढ़ाकर 179 अरब डॉलर कर दिया, जो भारत की रक्षा बजट से 3 गुना अधिक है। तो ये मेन खबर है यहाँ पर कि भारत की रक्षा बजट से चीन का रक्षा बजट 3 गुना अधिक है। नेक्स्ट, 25 मई को किस देश में पहला राष्ट्रीय सरकार दिवस मनाया जाएगा? फर्स्ट नेशनल गवर्नमेंट डे मनाया जाएगा। तो ये मनाया जाएगा अर्जेंटीना में। डिटेल देख लेते हैं। तो 25 मई को पहला राष्ट्रीय दिवस मनाया जाएगा। इस दिवस को पहली बार अर्जेंटीना में 25 मई 1810 को मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान के पास दुर्लभ पाम का वृक्ष होता है एक, ये कहाँ रोपित किया गया है? जो अंडमान पे ही मिलता है वो कहाँ पे, वहाँ से उठा के कहाँ पर दोबारा प्लांट किया गया है? तो वो किया गया है केरल में। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो दक्षिण अंडमान में पाए जाने वाले दुर्लभ पाम केरल के पालोड में Jawaharlal Nehru tropical botanical garden research institute के सौजन्य से रोपित किया जा रहा है। तो ये पाम कहाँ मिलता है? दक्षिण अंडमान में, और इसे जो हम प्लांट करने जा रहे हैं वो जा रहे हैं केरल में। तो आज के क्वेश्चन यहीं ख़त्म होते हैं। तो आज का सवाल मैं आपको बता देती हूँ, ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आप लोग अपना नाम चाहते हैं स्लाइड में नेक्स्ट वीडियो में, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। आप लोग के नाम मैं यहाँ पर अपने क्वेश्चन यहाँ पे शो ज़रूर करूँगी। तो उस देश का नाम बताइए, ये क्वेश्चन मैं करा चुकी हूँ, जिसने नए राजनीतिक मानचित्र को मंजूरी दी है, जिसमें भारत के लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा को शामिल किया है। तो ऑप्शन है पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश या नेपाल। तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। और आज के लिए बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं कल 27 मई की करंट अफेयर के साथ। बाकी और वीडियोस मेरे चैनल पे एज it is आती रहेंगी। तो thank you, thanks for watching success manch.